एक पिता के लिए उसकी बेटी कितनी खास होती है। जाइए जानिए हर उस पिता से जो अपनी बेटी को, बेटी की जन्म के बाद ही दुल्हन की तरह सजते हुए सपने में देखना शुरू कर देता है। बेटी के जन्म के बाद ही घर पर नन्ही परी के कदमों के बढ़ने के बाद ही बेटे की लेकर, बेटी को लेकर जो पिता सपने सजाना शुरू कर देता है कि एक दिन डोली में बैठकर उसकी बेटी घर से विदा हो जाएगी। एक दिन उस पिता को आंसू रोक कर कन्यादान कर बेटी को नए घर के लिए विदा करना ही पड़ेगा। एक दिन उसके घर की खुशियाँ, उसके घर की फुलवारी, उसके घर पर खुशियाँ लेकर आने वाली, हर वक्त खेलते कूदते रहने वाली घर की जो रोशन है वो चली जाएगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आज एक ऐसे पिता के बारे में जिनके आंसू नहीं रुके जब बेटी के लिए पिता का प्यार उन्होंने देखा। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे पिता के बारे में जो हमेशा ही अपनी बेटी को लेकर काफ़ी ज़्यादा गर्वान्वित महसूस करता है। हाँ, सही समझा आपने, बॉलीवुड की दुनिया में राज करने वाले मेगा स्टार amitabh bachchan की हो रही है बात। अगर आप होंगे एक्टिव Twitter पर तो आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा एक्टिव रहने वाले, Twitter पर सबसे ज़्यादा एक्टिव रहने वाले सेलिब्रिटी में बॉलीवुड टाउन के मेगा स्टार amitabh bachchan का नाम आज भी दर्ज है, जो हर वक्त ना सिर्फ एक्टिव रहते हैं बल्कि फैंस को पोस्ट करते हुए रिप्लाई देने में भी एक्टिव रहते हैं। अमिताभ का यही अंदाज जो है आज भी लोगों को दीवाना करता है। यही कारण है कि हर रविवार न सिर्फ amitabh bachchan घर के दरवाजे पर खड़े होकर सभी फैंस का प्यार पाने के लिए शुक्रिया अदा करते हैं, बल्कि उनके फैंस भी प्यार देने में करोड़ों की भीड़ में उनके आगे पहुंच जाते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया है कि बेटी की बात हो रही है यहाँ, तो आपको याद दिला दें कि amitabh bachchan आखिर क्यों रो पड़े। amitabh bachchan दरअसल Twitter पर एक पोस्ट को ट्वीट करते नजर आए थे। उन्होंने इस पोस्ट को टीयर्स के साथ लिखा, यानी कि आंसू, उस पिता के बारे में जिसने अपनी डम्ब और डेफ बेटी को, जी हाँ, अपनी बेटी को प्यार से विदा किया। उसकी शादी में जिस तरह से उस बेटी ने खास तरीके से दुल्हन बनकर पिता से अलग होने का फैसला लिया, तो वहीं उस बेटी को लेकर पिता के आंसू निकल आए। और अमिताभ, जो कि अपनी बेटी श्वेता से काफी गहरा लगाव रखते हैं, वो भी अपनी बेटी को याद कर रो पड़े। जी हाँ, amitabh bachchan वो पिता है जो कभी भी अपनी बेटी को खुद से दूर नहीं जाते देखना चाहते थे।
याद दिलाना चाहेंगे, जब श्वेता बच्चन की शादी हो रही थी निखिल नंदा से, तब इस शादी के लिए अमिताभ बिल्कुल तैयार नहीं थे। अमिताभ नहीं चाहते थे उनकी बेटी की शादी हो जाए। इसके पीछे कारण एक था कि श्वेता बच्चन तब कॉलेज में पढ़ाई ही कर रही थी, लेकिन jaya bachchan अपनी बेटी की शादी कराने के लिए तैयार थी। नंदा परिवार से बेटी को जोड़ना चाहती थी वो, और निखिल नंदा को लेकर वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस थी और वो जानती थी कि ये उनका ऐसा दामाद बनेंगे जो कि उनकी बेटी को हमेशा खुश रखेंगे, और इसलिए जया और अमिताभ के बीच खटपट भी हुई थी। बेटी के कारण खटपट हुई थी और बेटी की शादी के वक्त दोनों कई दिनों तक बात तक नहीं करते थे। इस तरह के खुलासे एक इंटरव्यू में श्वेता बच्चन ने किए थे अमिताभ को लेकर। तो वो अमिताभ फिर से बेटी की शादी में भावुक होने वाले पिता के एक आने को शेयर करते हुए हो गए खुद भी भावुक। हम आपको बताना चाहेंगे, अमिताभ बच्चन ने हमेशा से ही फिल्म को लेकर जब बात की है तो वो बेटियों को लेकर फिल्म बनाने में काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी दिखाते आए हैं। पिता और बेटी का रिश्ता कितना खास होता है, आप देखिए वो फिल्म पीकू, जिसमें अमिताभ दीपिका पादुकोण के पिता बने हैं। आप जान जाएंगे पिता और बेटी के रिश्ते को लेकर क्यों आखिर अमिताभ इतने इमोशनल होते हैं। खैर, ये था हमारा आज का शो अमिताभ बच्चन को लेकर। जल्द लौटेंगे इसी तरह बिग बी स्पेशल में तमाम बड़ी अपडेट्स लेकर, नई खबरों के साथ, फ्रेश एंड बिल्कुल चटपटी गॉसिप्स के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.